जय माता दी। आज फिर आए हैं हम एक अनोखा प्रश्न लेकर के। हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे पूछा है कि यदि कोई व्यक्ति जिसने सारे जीवन हनुमान जी की भक्ति की हो, हनुमान जी की सेवा की हो, मृत्युपरांत वो प्रेत कहलाएगा। यदि किसी कारण से उसकी मुक्ति नहीं हुई, वो हनुमान जी के लोक में नहीं गया, तो वो प्रेत कहलाएगा। और यदि ऐसा होता है तब क्या वो hanuman chalisa के पढ़ने से दूर भागेगा या कष्ट पहुंचाता रहेगा, या फिर उस पर hanuman chalisa का कोई प्रभाव होगा या नहीं? बड़ा ही विचित्र प्रश्न है और हमारे सब्सक्राइबर के मन की जो कल्पना है यह भी अत्यंत ही विचित्र है। मुझे नहीं लगता कि कई लोगों को ऐसे प्रश्नों का सामना करना पड़ा होगा या इस प्रकार के प्रश्न किसी के मन में आए होंगे। तो चलिए करते हैं हम इसी पर चर्चा। पर पहले कर लेते हैं मातंगी महाकाली की आराधना।
नमोस्तुते महामाये मातंगी मोढेश्वरी सर्व कष्ट हरे देवी भक्ति मुक्ति प्रदायिनी। धर्मारण्ये स्थिता देवी हृदयारण्ये संस्थिता रक्ष रक्ष महादेवी मोड़ कुलोद्धारिणी। धर्मारण्ये तीर्थस्थाने संस्थिता भवतारिणी दुष्ट कर्णात् की धाता श्यामला रूप धारिणी। मोड़ जनहा वंदिता मातंगी मोड़ कुले कृपा करो सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी अष्टादश भुज धारिणी।
जय माता दी मित्रों, मातंगी महाकाली आराधना के बाद हम फिर से उपस्थित हैं आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए। लेकिन जो भी लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल से, वे अवश्य ही उसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। कोई भी वीडियो या लाइव हमारा आता है तो उसकी जानकारी आपको मिल जाए। हमारे लाइव का समय निश्चित नहीं है, इसीलिए आपको बेल आइकॉन को प्रेस करके रखना ही होगा ताकि जब भी हम लाइव आते हैं आप लाइव में भी हमसे प्रश्न उत्तर कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने सब्सक्राइबर के प्रश्न के ऊपर, जिसने हमसे ये पूछा कि यदि कोई हनुमान जी की सेवा आराधना कर रहा है और मृत्यु को प्राप्त हो रहा है, उसकी सदगति नहीं हो पा रही है किसी कारण से, तो वह hanuman chalisa को सुन करके दूर भागेगा या उस पर कोई प्रभाव पड़ेगा या नहीं। तो देखिए, ऐसा है, कोई व्यक्ति जो आ, किसी भी देवी देवता का पूजन अर्चन करता है, उस पर अटूट विश्वास करता है, उसे अपना इष्ट आराध्य बनाता है, तो वह उसी के लोक को, उसी के समान गति को प्राप्त करता है। यानी कि कोई हनुमान जी की आराधना कर रहा है तो तो वह हनुमान के ही स्वरूप को प्राप्त करता है। तो ऐसे में जो है व्यक्ति हनुमान स्वरूप को धारण करता है, परंतु यदि उसकी सदगति नहीं हो रही है, सदगति का तात्पर्य ही इसी बात से है कि वह अपने ही कर्मों के जाल में उलझ गया है, वहां फंस करके भटक रहा है, परंतु उसके अंदर अपना विवेक पुनः से जागृत होता ही है, तो वह भगवान का भजन कीर्तन आदि उस अवस्था में भी करता है अपनी मुक्ति के लिए। तब ऐसी अवस्था में ऐसे आत्मा जो होती है, ऐसी जो ऊर्जा होती है, वह किसी अन्य दैविक ऊर्जा प्राप्त व्यक्ति के पास जाती है, सानिध्य को प्राप्त करती है और चाहती है कि वो मेरा उद्धार करवाए। तो वह आ, किसी भी व्यक्ति को पकड़ लेती है या जिसका हृदय साफ हो, जरूरी नहीं कि वो नित्य पूजा पाठ करता हो, उसके मन में कल्याण की भावना भर हो तो वह उसको पकड़ लेते हैं, उसको ग्रसित कर लेते हैं, अपने आवेश में ले लेते हैं। तब ऐसा व्यक्ति जब कष्टों से परेशान होता है तब वह किसी देव दरबार, देवधाम आदि में जाता है। तब ऐसी अवस्था में कई लोग जो जानते हैं कि hanuman chalisa आदि का पाठ करने से ऐसी प्रेत आत्माओं को दूर किया जा सकता है, वे चालीसा का पाठ करते हैं, हनुमान जी के शरणागत होते हैं, महाकाली के शरणागत होते हैं, या किसी भी ऐसे दरबार में जहां उच्च शक्तियों का बोलबाला हो, वे वहां जाकर के ऐसे प्रेत के निवारण के लिए उपाय करते हैं। वहां तो इनकी शांति करा दी जाती है, इनको मुक्ति करा दी जाती है, क्योंकि वे देख पाते हैं कि ये किस प्रकार की दिव्य ऊर्जा है जो किसी प्रकार से संकट में आ गई है और भटक रही है, अपनी सदगति की प्राप्ति की कामना से आई हुई है, तो वे उसकी सदगति करा देते हैं। परंतु जैसा कि सामान्य रूप से कहा जाता है, <laughs> भूत प्रेत निकट नहीं आवे, महावीर नाम सुनावे, यानी कि हनुमान जी का नाम जपने से भूत पिशाच और प्रेत आदि निकट नहीं आते हैं। तो क्या इनके ऊपर कोई प्रभाव पड़ रहा है उस चालीसा आदि का? क्या वो पाठ करने से दूर भाग जाएंगे स्वतः ही? किसी दरबार जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी? तो देखिए, ऐसा होता है कि सभी प्रेत एक समान नहीं होते हैं, सभी प्रेत की भावना एक समान नहीं होती, वे किसी को कष्ट देना नहीं चाहते और सभी कष्ट देने के लिए तत्पर भी नहीं होते। जो दुष्ट हैं, मृत्यु पश्चात दुष्ट प्रवृत्ति को गए हैं, उनकी प्रवृत्ति तब भी दुष्टता की ही रहती है यदि उन्हें ज्ञान नहीं मिला या नहीं लेना चाहते, उस ज्ञान को अपने आप को उस ज्ञान के प्रति समर्पित नहीं करना चाहते, तो वे दुष्ट प्रवृत्ति के होकर के दुष्ट कार्यों को करते। परंतु जो इष्ट आराध्य को मानते हैं, सदा उनकी सेवा में रहे, किसी भी कारण से वे भटकाव की स्थिति में चले गए हैं, वे अपनी सदगति के लिए पुनः सही रास्ते पर आते हैं। देखिए, तुलसीदास जी जो थे, तुलसी बाबा, जिन्होंने रामचरितमानस को लिखा है, उन्हें भी प्रेत सिद्ध हो गया था और हनुमान जी का पता उस प्रेत ने ही बताया था कि आप वहां जाइए, आपको चित्रकूट के घाट पर ही हनुमान जी उसके आसपास कहीं दिखाई देंगे। जहां राम कथा होती है हनुमान जी वहां होते हैं, परंतु इन दिनों में चित्रकूट के आसपास जो हनुमान कथा चल रही है, आप वहां जाके प्रयास करें, उनके दर्शन आपको हो जाएंगे। इस प्रेत को कैसे ज्ञात था? प्रेत को इसीलिए ज्ञात था क्योंकि वो भी स्वयं श्री राम और हनुमान का अनन्य भक्त था। इसी कारण उसे ज्ञात था इन नियमों के बारे में, और उसने तुलसीदास जी को दर्शन देकर के यह सब बातें बतलाई और तुलसी बाबा जाकर के स्वयं हनुमान जी से साक्षात्कार किए। परंतु यह प्रेत का उद्देश्य सिर्फ तुलसी बाबा को आगे के लिए प्रेरित करना था, उनके संकल्पों की पूर्ति के लिए प्रेरित करना था, जो उसने स्वेच्छा से सब कुछ बताया। उसका उद्देश्य स्वयं की मुक्ति आदि नहीं था, इसीलिए उसने उनको किसी और प्रकार से ग्रसित नहीं किया। तो इस प्रकार की सारी काम, कामनाएं, भावनाएं होती हैं।
तुलसी बाबा ने शायद एक प्रश्न और किया था उस प्रेत से कि मैंने कई दिनों से असंख्यों गायत्री के जप किए हैं, परंतु मुझे उसका कोई फलित प्राप्त नहीं हुआ है, मुझे अब तक प्रभु के दर्शन नहीं हुए। तो उस प्रेत ने उन्हें समझाया कि मैं उसी मंत्रों के प्रभाव से ही तुम्हारे सामने प्रकट होने को विवश हुआ हूं। तुम्हारे अंदर इतनी शुद्धि है कि मुझे तुम्हें आगे का रास्ता दिखाना ही उचित समझा, परंतु जो है तुम नित्य क्रिया करते हो, वे नित्य कर्म के पश्चात उस लोटे का बचा हुआ जल एक वृक्ष में डाल दिया करते थे और उस वृक्ष में ही उस प्रेत का निवास था और जो क्रिया थी वह सिद्धि प्राप्त करने वाली क्रिया ही थी जिससे प्रेत सिद्ध किए जाते हैं। परंतु तुलसीदास जी से अनजान होकर के उन्हें कोई ज्ञात नहीं था और वे मात्र उस क्रिया को कर रहे थे। इसीलिए प्रेत ने कहा कि मैं इनके बंधन में आऊं और इनके साथ मुझे रहना पड़ेगा, और ऐसी अवस्था में चूंकि इन्होंने गायत्री के जप को किया है, बहुत अधिक मात्रा में किया है, मेरा विनाश निश्चित है। तो उन्होंने इसीलिए स्वेच्छा से प्रकट होकर के इनको मार्गदर्शन दिया और समझाया कि तुमने जो मंत्र किए हैं, तुम्हारा पूर्व जन्मों के कुछ कर्म शेष रह गए हैं जिसके कारण यह अनुष्ठान संपूर्ण नहीं हो पा रहे हैं, तुम्हारे संकल्प पूर्ण नहीं हो पा रहे हैं, तो कृपया एक, एक अनुष्ठान और कीजिए ताकि आप पूर्व कर्मों को काटने के पश्चात अपने नए कर्मों को बांध सकें और उनका नया पुण्य अर्जन जो होगा उससे आपका भाग्योदय होगा, आपके संकल्पों की पूर्ति होगी। तुलसीदास जी ने हनुमान जी के दर्शनों के पश्चात पुनः से इस अनुष्ठान को आरंभ किया था और उसके बाद उन पर असीम कृपा हुई। और आप सभी जानते हैं कि आज भी उनके नाम का स्मरण किया जाता है। उनके द्वारा रची हुई सभी ग्रंथों को, सभी पंक्तियों को, सभी दोहावलियों को हम ग्रंथ के समान मान करके पूजते हैं, पढ़ते हैं और उसका अनुसरण करते हैं। तो यही ज्ञान जो है उस प्रेत में था। तो क्या वो चालीसा पढ़ के भागेगा? बिल्कुल नहीं भागेगा, क्योंकि उसका उद्देश्य बिल्कुल सटीक और सही है। लेकिन वो जानता है कि हर देह है, हर तत्व का एक सीमा होती है और उस सीमा के अंतर्गत ही, उस मर्यादा के अंतर्गत ही उसे परिणाम भोगने होते हैं। इसीलिए वह आपको कष्ट नहीं देता है, परंतु वह आपको कष्ट प्रतीत होते हैं। क्यों प्रतीत होते हैं? क्योंकि आप, आपके अंदर भी जो ऊर्जा का निर्माण हुआ है वो आपको एक बाहरी शक्ति का एहसास कराती है, परंतु आप समझ नहीं पाते हैं। आप हर एक चीज में जब मीन मेख करने लगते हैं तब आपको वो संकट या कष्ट के रूप में दिखाई देते हैं। एक सामान्य व्यक्ति भी दैनिक जो समस्याएं आती हैं हमारे जीवन में कि आज ये हो गया, कल वो हो गया, परसों वो हो गया, उसके लिए हम बाहरी तत्वों को नेगेटिव एनर्जी आ गई है ऐसा बोल करके अगर हम सोचने विचार करने लगे तो हम कोई कार्य कर ही नहीं पाएंगे। तो यही चीज होती है, यही अवस्था होती है। हम यह समझने लगते हैं कि हर कोई शक्ति जो देवता नहीं है वो बिल्कुल नेगेटिव होगा, हमारे लिए गलत तरीके से ही कार्य करेगा, हमारे लिए बिल्कुल गलत होगा। ऐसा सोच करके हम उस चीज से त्रस्त हो जाते हैं, संकट को मान करके हम संकटग्रस्त स्वयं को बना लेते हैं।
और हम इस तरीके के कार्य करते हैं, तो जब आप उसको भगाने के लिए या नेगेटिविटी खत्म करने के उद्देश्य से आप कोई पाठ करेंगे तो जब वहां कोई नेगेटिव ऊर्जा है ही नहीं तो समाप्त क्या होगी? तो आप यही कहेंगे कि प्रेत भागा नहीं, प्रेत गया नहीं, संकट टला नहीं। लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ आपके भाग्य और आपके प्रारब्ध के कारण आपको कष्ट प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए नहीं कि कोई ऐसी ऊर्जा आपके पास है कि जो अब पंच तत्वों को धारण नहीं करती। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से ये सात्विक ऊर्जाएं जो किसी कारण से प्रेत योनि को प्राप्त हैं, अपने इष्ट आराध्य के लोक में नहीं पहुंच पाई हैं, उनकी मुक्ति के लिए हमें प्रार्थना करना चाहिए। उन्हें संकट मान करके हमें अपने आप को संकट में नहीं डालना चाहिए या हमें चिंताग्रस्त नहीं होना चाहिए। परंतु हाँ, वे ऊर्जाएं जो अपने जीवन काल में भक, भक्ताई में रहे, पूजा पाठ में रहे, ईश्वर से जुड़े रहे, लेकिन मृत्यु पश्चात किसी कारण से अंत समय में उनके अंदर ऐसी कोई बात आ गई जिससे वो भटकाव की स्थिति में चले गए, परंतु मृत्युपरांत भी अपनी मुक्ति के लिए तो नहीं प्रयास कर रहे, उल्टा वे लोगों को कष्ट दे रहे हैं, वे दुष्ट प्रवृत्ति को अपना लिए हैं। तो ऐसे लोगों पर सिर्फ चालीसा प्रभाव करेगी या नहीं मुझे नहीं पता, परंतु बजरंग बाण जैसे पाठ आदि की भी रचना तुलसीदास जी ने ही की है। तब ऐसे पाठों के प्रभावशाली प्रयोग सामान्य व्यक्ति जब करता है तब ऐसी ऊर्जाओं से उसे छुटकारा प्राप्त होता है। उसके अलावा भगत आदि, दरबार आदि तो हैं ही, वे तो इन सभी चीजों को समझ करके परख करके उसके उपाय आपको देते हैं, क्योंकि उनके साथ उनके गुरुओं की शक्ति और उनकी भक्ति साथ में जुड़ी होती है, जिसकी शक्ति से वे, जिसके प्रभाव से वे ऐसी आत्माओं को संतुष्ट कर या उनका निवारण करके आपके ऊपर से उसके आए हुए संकटों को निवारण कर देते हैं। जय मोढेश्वरी, बोल बम।
ॐ मणिक्यमणावपलालयन्तीं मदालसां मञ्जुलवाग्विलासां महेन्द्रनीलं द्युतिकोमलाङ्गी मतं कन्या मनसा स्मरामि।